स्टोरेज डिवाइसेस आपकी चीज़ों को एक जगह महफूज रखने के लिए इस्तेमाल होती हैं।
आम ज़िंदगी में इसकी कई मिसालें मौजूद हैं, जैसे आपके किचन में मुख्तलिफ़ मसाला जात को स्टोर करने के लिए कैबिनेट इस्तेमाल होती है।
अगली टर्म जिसका हम ज़िक्र कर रहे हैं, वो हार्डवेयर है। हार्डवेयर का मतलब है ऐसी चीज़ें जिन्हें हम छू सकते हैं और जिनकी मदद से हम मुख्तलिफ़ काम कर सकते हैं।
आपने बेलचा तो देखा होगा। जी, ये भी एक हार्डवेयर है। अगर इस हार्डवेयर को हम किसी गड्ढे के अंदर मट्टी डालने के लिए इस्तेमाल करें तो ये एक इनपुट डिवाइस के तौर पर इस्तेमाल होगा।
बिल्कुल इसी तरह अगर हम किसी बाल्टी को पानी निकालने के लिए इस्तेमाल करें तो ये बाल्टी हमारे लिए एक आउटपुट डिवाइस के तौर पर इस्तेमाल होगी।
इसी तरह कंप्यूटर में अब तक हमने जिन इनपुट, आउटपुट और स्टोरेज डिवाइसेस का ज़िक्र किया है, ये डिवाइसेस कंप्यूटर का हार्डवेयर कहलाती हैं।
अब सवाल ये पैदा होता है कि कंप्यूटर अपने हार्डवेयर डिवाइसेस या आउटपुट और इनपुट डिवाइसेस को किस तरह इस्तेमाल करता है।
इस सवाल के जवाब में हमारे सामने एक नई टर्म आती है, जिसे हम सॉफ्टवेयर कहते हैं।
सॉफ्टवेयर से मुराद वो हिदायत हैं जिनकी मदद से कंप्यूटर अपने हार्डवेयर को इस्तेमाल करता है।
यहाँ पर अगर आप गौर करें तो मालूम ये होता है कि हिदायत को हम सोच सकते हैं, लिख सकते हैं, मगर इसको छू नहीं सकते।
सॉफ्टवेयर भी ऐसी ही चीज़ है जिसको ना तो हम छू सकते हैं और ना ही उसका वज़न होता है।
ना ही हार्डवेयर की तरह इसका कोई तबई वजूद होता है।
लेकिन ये कंप्यूटर को चलाने के लिए और इससे काम लेने के लिए नागुज़ीर किरदार अदा करता है।
इसकी मिसाल हम यूँ ले सकते हैं कि जब आप अपना कंप्यूटराइज्ड आईडी कार्ड बनवाने जाते हैं तो ऑपरेटर एक इनपुट डिवाइस के ज़रिए सारा डाटा अपने कंप्यूटर को फराहम करता है।
कंप्यूटर उस डेटा को इनपुट के तौर पर लेता है और उसको इंफॉर्मेशन में तब्दील कर देता है।
फिर इसको कार्ड पर लिखने के लिए एक ख़ास तरतीब देता है, यानी ये देखता है कि कार्ड पर कौन सी इंफॉर्मेशन पहले आएगी और कौन सी बाद में।
इसी तरह जब कंप्यूटर हमें कंप्यूटराइज्ड शनाख्ती कार्ड आउटपुट के तौर पर देता है तो उसके लिए भी सॉफ्टवेयर ही इस्तेमाल होता है।
अब तक हमने कंप्यूटर्स के फ़वाइद और कंप्यूटर्स की कुछ अहम टर्म्स देखी हैं। अब हम ये देखते हैं कि कंप्यूटर्स की अकसाम कितनी हैं।
कंप्यूटर्स को आम तौर पर जिन बुनियादी टाइप्स में तकसीम किया जाता है, वो हैं
Super computers,
main frame computers,
mini computers
micro computers.
और पोर्टेबल कंप्यूटर्स।
सबसे पहली कंप्यूटर की टाइप जो हम देख रहे हैं, वो है सुपर कंप्यूटर्स।
ये वो कंप्यूटर्स हैं जो सबसे ज़्यादा तेज़ रफ्तारी से अपना काम सर अंजाम देते हैं। ये कंप्यूटर्स एक वक्त में एक ही काम करते हैं, लेकिन इंतहाई एक्यूरेसी के साथ।
चूँकि ये कंप्यूटर्स बहुत ज़्यादा ताकतवर होते हैं, इसलिए इनकी कीमत भी ज़्यादा होती है।
कुछ मशहूर सुपर कंप्यूटर्स में क्रे, एस्की वाइट और अर्थ सिमुलेटर शामिल हैं।
सुपर कंप्यूटर्स से छोटे और ज़रा सी कम रफ्तार रखने वाले कंप्यूटर्स को हम मेन फ्रेम कंप्यूटर्स कहते हैं।
लिहाजा नेक्स्ट टाइप जो कंप्यूटर्स की आप देख रहे हैं वो मेन फ्रेम कंप्यूटर्स हैं।
ये कंप्यूटर्स साइज़ के लिहाज से भी बड़े होते हैं, इसलिए इनमें ज़्यादा इंफॉर्मेशन को स्टोर करने की सलाहियत मौजूद होती है।
इसके साथ साथ मेन फ्रेम कंप्यूटर्स कीमत में भी बहुत महंगे होते हैं।
पाकिस्तान में ये कंप्यूटर्स पीटीसी, पीआईए, बैंक्स और बहुत सी दूसरी ऑर्गेनाइजेशंस में इस्तेमाल हो रहे हैं।
मेन फ्रेम कंप्यूटर्स के बाद जिन कंप्यूटर्स की बारी आती है वो मिनी कंप्यूटर्स कहलाते हैं।
ये कंप्यूटर्स भी बहुत पावरफुल होते हैं, लेकिन मेन फ्रेम कंप्यूटर्स से ज़रा कम।
इनकी स्पीड मेन फ्रेम कंप्यूटर्स के मुकाबले में थोड़ी सी कम होती है, जिसकी वजह से इनकी कीमत भी मेन फ्रेम कंप्यूटर्स के मुकाबले में कम होती है।
आईबीएम, आईसीएल और डेक के मिनी कंप्यूटर्स ज़्यादा मशहूर हैं।
ये ज़्यादातर साइंटिफिक लेबोरेटरीज़ में इस्तेमाल होते हैं।
माइक्रो कंप्यूटर्स माइक्रो कंप्यूटर्स को आमतौर पर पीसी या पर्सनल कंप्यूटर्स भी कहा जाता है।
ये सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले कंप्यूटर्स हैं जो ऑफिसेज, स्कूल्स, कॉलेजेस और घरों में भी इस्तेमाल किए जाते हैं।
इन कंप्यूटर्स के काम करने की रफ्तार मेन फ्रेम कंप्यूटर्स और मिनी कंप्यूटर्स के मुकाबले में कई गुना कम होती है और इसीलिए इनकी कीमत भी बहुत ज़्यादा नहीं होती।
माइक्रो कंप्यूटर्स और दूसरी अक़साम के कंप्यूटर्स के दरमियान बुनियादी फ़र्क साइज़ और कीमत का है।
इन कंप्यूटर्स को आपकी मेज़ पर रखने के लिहाज से डिज़ाइन किया गया है।
इनमें ज़्यादा मशहूर IBM, Dell, HP और एप्पल मैकिनटॉश कंप्यूटर्स हैं।
पोर्टेबल कंप्यूटर्स। पोर्टेबल का मतलब है ऐसी चीज़ जिसको बहुत आसानी से एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सके।
इस कैटेगरी में लैपटॉप्स, पाम टॉप्स वगैरह आते हैं।
स्टोरेज कैपेसिटी और स्पीड के लिहाज से लैपटॉप्स माइक्रो कंप्यूटर से करीब होते हैं, लेकिन उनकी कीमत माइक्रो कंप्यूटर्स के मुकाबले में ज़्यादा होती है।
जी, तो अब तक हमने Module वन के इस हिस्से में जिन चीज़ों और कॉन्सेप्ट्स को डिस्कस किया, वो ये बात ज़ाहिर करती हैं कि कंप्यूटर हमारी ज़िंदगी में क्या किरदार अदा करता है और कितना ज़रूरी है।
Module वन के पहले सेक्शन में हमने देखा कि कंप्यूटर क्या है और हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में कैसे इस्तेमाल होता है।
इसके फ़वाइद क्या हैं?
कंप्यूटर से मुतालिक चंद अहम टर्म्स हमने देखी हैं, मसलन स्टोरेज, आउटपुट, इनपुट वगैरह।
और इसके अलावा हमने ये भी देखा कि कंप्यूटर की मुख्तलिफ़ अक़साम कौन सी हैं।